नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद प्रमुख lalu prasad yadav और उनका पूरा ही परिवार बीते लंबे वक्त से सीबीआई और ईडी के चंगुल में फंसा हुआ है। जी हाँ, लैंड फॉर जॉब्स स्कैम मामले में lalu prasad yadav के परिवार के सदस्यों से लगातार ईडी पूछताछ कर रही है, घंटों तक पूछताछ की जा रही है। ऐसे में देखा जाए तो जहां एक तरफ lalu prasad yadav का पूरा ही परिवार इस मुसीबत का सामना कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अब देखा जाए जो खुशियों ने दस्तक दे दी है lalu prasad yadav के घर। जी हाँ, बीते कल 27 मार्च के दिन नवरात्रि के मौके पर एक पुत्री ने यहां पर कदम रख दिया है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर डिप्टी सीएम तेजस्वी प्रक-, अ, tejashwi yadav के बारे में। जी हाँ, tejashwi yadav की जो पत्नी है rajshree yadav, उन्होंने बीते कल एक बेटी को जन्म दिया है। और इस बीच देखा जाए तो अब यहाँ पर, अ, बधाइयों का तांता लगातार लगा हुआ है। tejashwi yadav और उनकी बहन रोहिणी आचार्य ने सोशल मीडिया के जरिए अपनी खुशी को जाहिर किया। tejashwi yadav की अपनी बेटी के साथ की वो प्यारी सी तस्वीरें तेजी से वायरल हो रही हैं। और अब देखा जाए तो यहाँ पर जो उनकी बेटी है, अ, वह कहीं ना कहीं उनके लिए एक गुड लक बनकर आई है। इस खास रिपोर्ट के जरिए आपको जानकारी देना चाहेंगे कि अब क्या वाकई में यहाँ पर lalu prasad yadav के परिवार के जो सदस्य एक बेहद बड़ी मुसीबत का सामना कर रहे हैं, वो मुसीबत क्या वाकई में यहाँ पर दूर हटती हुई नजर आएगी? आखिरकार यहाँ पर उनकी बेटी का भविष्य क्या कुछ कहता है, यहाँ पर वह कितनी लकी साबित हो रही है tejashwi yadav के लिए, इस खास रिपोर्ट के जरिए आपको बताते हैं। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद प्रमुख lalu prasad yadav के घर खुशियों ने दस्तक दे दी है। उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav पिता बन चुके हैं। सोशल मीडिया के जरिए परिवार के सदस्यों ने इस खुशी को जाहिर किया। जानकारी के लिए आपको बता दें, tejashwi yadav ने सोशल मीडिया पर अपनी प्यारी सी नन्ही सी परी के साथ की तस्वीरों को साझा करते हुए लिखा है कि ईश्वर ने यहाँ पर पुत्री रत्न के रूप में एक उपहार भेजा है। वहीं tejashwi yadav के बड़े भाई तेज प्रताप यादव ने नन्ही सी परी का शानदार अंदाज में स्वागत किया। वह लिखते हैं, नवरात्र के इस पावन अवसर पर हमारे परिवार में नए सदस्य का आना इस बात का शुभ संकेत है कि शक्ति स्वरूपा मां दुर्गा ने अपना आशीर्वाद दिया है। अब सारी परेशानियां जल्द दूर होंगी। मेरे अर्जुन को पुत्री धन प्राप्ति ढेरों बधाइयां। इस तरह से उन्होंने अपनी खुशी को जाहिर किया। वहीं उनकी बहन रोहिणी आचार्य ने भी नन्ही सी परी अपनी भतीजी का शानदार अंदाज में स्वागत करते हुए लिखा कि बनकर नन्ही सी परी मेरे घर मेहमान आई है, खुशियों के संग सौगात लाई है।
दादा दादी बनने की खुशी में मम्मी पापा के चेहरे पर मुस्कान लाई है। इस तरह से यहाँ पर खुशी को परिवार के सदस्यों ने जाहिर किया है। सोशल मीडिया पर tejashwi yadav की वो तमाम तस्वीरें वायरल हो रही हैं, जब वह नन्ही सी परी को अपने गोद में लिए हुए एक टक निहारते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं नन्ही सी परी अपनी मां rajshree yadav के साथ भी नजर आई है। वहीं दूसरी ही तरफ lalu prasad yadav और rabri devi भी हॉस्पिटल मिलने पहुंचे बहू और नन्ही सी परी से गोद में खिलाते हुए देखे गए हैं। इन तमाम चीजों से हटकर अब यहाँ पर नन्ही सी परी को लेकर तमाम खुलासे भी हो रहे हैं। इस खास रिपोर्ट के जरिए आपको जानकारी देना चाहेंगे, यादव परिवार इस वक्त तमाम बड़ी मुसीबतों का सामना कर रहा है। सीबीआई और ईडी के चंगुल में यादव परिवार फंसा हुआ है। क्या यहाँ पर भाग्यशाली रहेगी tejashwi yadav की बेटी? ज्योतिष के मुताबिक सामने आया है कि काफी ज्यादा भाग्यशाली है उनकी बेटी उनके लिए। जी हाँ, जिस तरह से राजश्री के साथ शादी करने के बाद tejashwi yadav की किस्मत के सितारे चमकने लगे थे। साल 2021 में दोनों की शादी हुई और शादी के एक साल के अंदर ही tejashwi yadav उप मुख्यमंत्री बन गए। अब ज्योतिष गणना बता रही है कि मम्मी rajshree yadav की तरह ही उनकी बेटी अब काफी ज्यादा भाग्यशाली रहेगी परिवार के लिए। दरअसल आपको बता दें कि कुंडली में राजयोग बताया गया है। tejashwi yadav की बेटी की कुंडली काफी ज्यादा शानदार बताई जा रही है। ज्योतिष के मुताबिक सामने आया है कि tejashwi yadav की बेटी का जन्म वृषभ लग्न में हुआ है। चंद्रमा भी रोहिणी नक्षत्र में है। लग्न में बैठे हुए चंद्रमा पर कोई पाप का प्रभाव नहीं है और लग्नेश शुक्र हानि स्थान यानी कि बारहवें घर में राहु के साथ है, जिस पर शनि की दृष्टि बनी हुई है। इस ग्रह दशा के कारण परिवार को अभी कुछ चुनौतियों का सामना करना होगा, लेकिन बाद में ये सुख देने वाला है। इतना ही नहीं, यहाँ पर यह भी सामने आया है कि चतुरेश सूर्य का लाभ भाव में है, पंचमेश बुध से बन रहा है, राजयोग गुरु की युति से बेहद मजबूत होकर tejashwi yadav के लिए बेहद शुभ है। ऐसे में tejashwi yadav का राजनीतिक करियर काफी बेहतर रहेगा और ये उनके लिए काफी ज्यादा भाग्यशाली रहेगा। वहीं उनकी पुत्री खुद के लिए भी काफी ज्यादा भाग्यशाली बताई जा रही है। अब यहाँ पर देखना यही दिलचस्प होगा कि किस तरह से यहाँ पर tejashwi yadav सीबीआई और ईडी के चंगुल से निकलते हुए नजर आएंगे। लैंड फॉर जॉब्स स्कैम मामले में इस वक्त पूरा ही परिवार फंसा हुआ है और 9 घंटे तक tejashwi yadav से पूछताछ की गई जब सीबीआई के मुख्यालय वह पहुंचे थे बीते शनिवार के दिन। और वहीं दूसरी ही तरफ rajshri yadav हॉस्पिटल में एडमिट थी। इतना ही नहीं, जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि जब सीबीआई और ईडी की छापेमारी चल रही थी उस वक्त प्रेग्नेंट राजश्री घर पर बेहोश हो गई थी और उन्हें हॉस्पिटल में भी एडमिट कराना पड़ा था। लेकिन अब देखा जाए तो राजश्री ने एक बेटी को जन्म दिया है जो यहाँ पर पूरे ही परिवार के लिए एक गुड लक चार्म साबित होती हुई नजर आने वाली है।
आपने सुना किस तरीके से यहाँ पर tejashwi yadav की बेटी को लेकर ज्योतिषियों ने यहाँ पर अब भविष्यवाणी कर दी है। अब देखना यहाँ पर यह दिलचस्प होगा कि किस तरह से यहाँ पर ईडी यहाँ पर जो लगातार पूछताछ कर रही है और tejashwi yadav का इस मुसीबत से कैसे छुटकारा यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। खैर, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। फिलहाल देखा जाए तो यहाँ पर घर पर, अ, खुशियों ने दस्तक दे दी है, किलकारियां गूंज उठी हैं और ऐसे में पूरा ही परिवार यहाँ पर जल्द ही जश्न में डूबा हुआ भी नजर आएगा। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।